जय माता दी। कैसे हैं मेरे प्यारे मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Bareilly astrojoytish में। मेरे प्यारे मित्रों, मैं आज आपको बताने जा रहा हूं अक्टूबर मास का कैसा रहेगा आपके लिए समय। मेरे प्यारे मित्रों, यदि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आए, अच्छी लगे तो आप लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले हम जानते हैं आपकी राशि के स्वामी कौन से हैं। तो आपके स्वामी के है मंगल। मंगल जो है आपकी राशि के स्वामी हैं और आपके आराध्य भगवान श्री हनुमान जी हैं। भाग्यशाली रंग आपके लिए लाल है और भाग्यशाली अंक आपके लिए एक और आठ है। अनुकूल दिशा आपके लिए ईस्ट रहेगी और धातु आपके लिए तांबा और सोना है। इसी तरीके से शुभ रत्न आपके लिए मूंगा है और आपका स्वभाव मूवेबल है यानी चर है और राशि तत्व आपका अग्नि है। तो शुरू करते हैं आज हम अपना यह वीडियो जो कि अक्टूबर माह के लिए आपके लिए रहेगा। तो मास्क मास में आप इस मास में आपको संकेत मिल रहे हैं फलों के, जो थोड़ी बाधाओं का सामना करने का दे रहे हैं। यदि हम विचार करें तो इस माह आपके लिए थोड़ी सी कठिनाइयां आती हुई दिखाई दे रही हैं। यात्राओं में कष्ट हो सकता है, दाम्पत्य जीवन में विवाद भी पैदा हो सकता है। तो मेरे प्यारे मित्रों, आपको अपनी वाणी पर कंट्रोल रखना है जिससे कि आपका कोई भी नुकसान ना हो और आप पर कोई भी आक्षेप ना लगा सके। पारिवारिक सदस्यों तथा मित्रों के बीच मन मुटाव हो सकता है, उसको आपने प्रेम के साथ निभाकर बदली करना है और मतभेदों को दूर कर लेना है। संतान भी आपको इस माह में कष्ट देती हुई दिखाई दे रही है। मेरे प्यारे मित्रों, आपके लिए बाधाओं का समय है, आप इससे घबराइए नहीं, भगवान का नाम लीजिए, श्री हनुमान चालीसा पढ़िए और हनुमान जी का ध्यान कीजिए। इससे आपके मन को शांति भी मिलेगी और आपका समय भी बढ़िया होता हुआ चला जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं आपके स्वास्थ्य की। तो सामाजिक स्तर पे आपका स्वास्थ्य तो ठीक रहेगा, यानी मान सम्मान तो ठीक रहेगा, परंतु आपका जो स्वास्थ्य है उसमें थोड़ी सी कुछ कमी होती हुई नजर आ रही है, जैसे आंखों का रोग, ज्वर यानी बुखार इत्यादि आपको आ सकता है। आपको इस माह इस बात का ध्यान रखना है कि किसी भी तरीके से आपने यह समय प्रेम के साथ गुजार देना है। यदि आप ऐसा करने में संभव सक्षम हो पाएंगे तो आपके लिए समय उत्तम रहने वाला है। मेरे प्यारे मित्रों, अब मैं आपको बताता हूं शुभ दिन आपके लिए कौन-कौन से रहने वाले हैं।
तो एक तारीख, सात तारीख, नौ तारीख, सत्रह तारीख और उन्नीस तारीख, चौबीस तारीख, अट्ठाईस तारीख ये आपके लिए शुभ रहने वाले हैं मित्रों। तो आपके लिए मैंने जैसा बताया, इन दिनों में यदि आप काम करते हैं या काम शुरुआत करते हैं तो आपको बहुत सारा लाभ प्राप्त होगा। बाकी सभी आपके दिन सामान्य ही रहने वाले हैं। अब आर्थिक स्थिति की बात कर लेते हैं। इस माह में आपका खर्च बढ़ेगा, आय से ज़्यादा व्यय होने की संभावना दिखाई देती है। बुजुर्गों को कुछ कष्ट दिखाई देता है और परिवार में यदि किसी के बुजुर्ग हैं तो उनको भी कष्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो उनके स्वास्थ्य का आपने ध्यान रखना है, मित्रों के साथ आपने स्नेह देना है और अपने पड़ोसी, रिश्तेदार, नातेदारों को आपने जोड़कर रखना है। यदि आप इस मामले में चूकेंगे तो आपको आने वाले समय में बहुत ज़्यादा ही नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसलिए मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप कोई भी ऐसा कार्य ना करें जो वाद विवाद का कारण बन जाए, क्योंकि यह समय आपके लिए उचित नहीं रहेगा और भाग्य अंक भी इस माह आपके लिए कम ही आएगा। करीब करीब ऐसा मान लीजिए कि 50 से 70% ही भाग्य अंक चल पाएगा इस माह। तो आपको थोड़ी सचेतता बरतनी होगी, लोगों पे विश्वास कम करके अपने ऊपर विश्वास रखना होगा और आत्मविश्वास के साथ कार्य करने होंगे। मेष राशि के जातक वैसे हमेशा ही अच्छे होते हैं। आपको अगर ज़्यादा तकलीफ हो तो आप ओम आदित्याय सूर्याय नमः का जाप भी कर सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी मदद मिलेगी। सरकारी नौकरी पेशा व्यक्तियों के लिए भी ये समय उत्तम नहीं है, इसलिए वे अपना विशेष ध्यान रखें। तो बस आज के लिए इतना, फिर मिलेंगे हम अगले वीडियो में, अगले माह के वीडियो में। और रोजाना के वीडियो को आप देखते रहिए मेरे channel Bareilly astro channel, Bareilly astrojotish में। आप अब इजाज़त दीजिए मुझे, हम फिर मिलेंगे आपको अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय माता दी।